Hello guys, welcome to my channel. पिछली वीडियो में हमने शॉर्टकट कीज़ की थी ए टू जेड और इस वीडियो में हम Function keys करेंगे F1 से F12 तक। फर्स्ट है F1 हेल्प। आपको अगर कोई भी हेल्प चाहिए तो आप F1 की प्रेस करेंगे। सेकंड है F2 रीनेम और रीलोड। किसी भी फाइल का नाम बदलने के लिए और हम पेज को रीलोड करने के लिए भी F2 की का यूज़ करते हैं। मतलब इसके दो पर्पस हैं, एक रीनेम और दूसरा रीलोड। थर्ड है F3 searching. Searching purpose के लिए यूज़ होता है F3 की। F4 Alt plus F4 close या फिर शट डाउन। F4 के साथ अल्ट यूज़ होता है, उससे हमारी सारी ओपन फाइल्स क्लोज हो जाएंगी। अल्ट F4 से हम शट डाउन कर सकते हैं। मतलब इसके भी दो पर्पस हैं, एक है क्लोज और दूसरा है शट डाउन। F5 रिफ्रेश या फिर स्लाइड शो। अपने सिस्टम को रिफ्रेश करने के लिए हम F5 की का यूज़ करते हैं और इसका दूसरा पर्पस है स्लाइड शो। अगर हमारी जो प्रेजेंटेशन है हमें उसे प्रेजेंट करना है तब भी हम F5 कीज़ का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है F6 address bar will highlight. Address bar को हाईलाइट करने के लिए F6 की यूज़ होती है। F7 check spelling. Spelling या फिर ग्रामर को चेक करने के लिए हम F7 की प्रेस करते हैं। नेक्स्ट है F8 boot menu. F8 का यूज़ होता है बूट मेन्यू ओपन करने के लिए। F9 remove the selected item. जितनी भी आइटम्स हमने सेलेक्ट की है उसे रिमूव करने के लिए हम F9 की का यूज़ करते हैं। F10 shift plus F10 activates menu in M S Word. M S Word में या फिर कहीं और शिफ्ट प्लस F10 हम यूज़ करेंगे तो हमारा जो मेन्यू है वो एक्टिवेट हो जाएगा। F11 यानी फुल स्क्रीन। अगर हमने किसी भी वीडियो का, फॉर एग्जांपल किसी भी वीडियो का जो स्क्रीन है वो फुल करना है तो हम F11 की यूज़ करेंगे, और अगर हमें उस स्क्रीन को छोटा करना है तो उसके लिए भी हम F11 ही यूज़ करेंगे। लास्ट है F12 सेव एस। अगर हमने अपनी कोई भी फाइल रीनेम करनी है तो हम F12 की यूज़ करेंगे, और अगर हमने अपनी फ़ाइल की लोकेशन जो है वो चेंज करनी है तब भी हम F12 की ही प्रेस करेंगे।